तो वकील साब बहुत सारी लेडी से हमने बात करी और उनके रियक्शन्स आपने देखी लिए ऐसा कहा गया था कि इसमें मौत का भी प्रावधान है तो क्या ये बात सही है जी बिल्कुल ठीक है अगर इस तरीके कोई ओफेंस है जैसे रेप हुआ उसमें जैसे निर्भया के क में हुआ था कि ऐसा कुछ एक्शन कर दिया जिससे की महिला आगे नॉर्मल कोर्स में जी नहीं सकती वेजिटेटिव स्टेट में आ गई या उस किसी महिला के साथ गैंग रेप किया गया उस उस तरीके की सिचुएशन में कम से कम 20 साल की सजा है जो की उम्रकाद में भी बाद जितनी जिंदगी बचेगी अगर उम्रकाद इंप्रेजन्मेंट टिल डैथ है तो इसका मतलब हुआ कि जब तक जिंदा रहेगा वो जेल में ही रहेगा कानून में तो बदलाव किया गया पर आपकी बाद ठीक है जैसे कि मैं इस काईफे महिलाओं का इंटर्वी भी नहीं कोई कानून होगा कानून कानून कैसे काम करता है कानून काम करता है खौफ से कानून काम करता है सिरफ खौफ से अगर लोगों को पता है कि यह कानून है इस कानून के अंतरगत मुझे कम से कम 20 साल की सजा हो सकती है मैं अगर मैं यह ट्राइल हुआ तो कोर्ट मुझे क कुछ होगा आप मुझे बताइए जब से यह लौ पास हुआ है तब से लेकर अब तक किसी को भी इस मामल में फासी हुई है फासी तो नहीं हुई हाँ जरूर फास्ट ट्रैक्स जरूर हुए है इसमें इस कानून में प्रोविजन से जिसमें की अगर कोई रेप की घटना होती है तो चार्चीट फाइल होने के अंदर के अंदर के दो महीने के अंदर अंदर ट्राइल कंप्लीट होना चाहिए अभी पीछे जो निर्विया कांट वाला केस था वो भी केस काफी जल्दी डिसाइड हुआ एक ऐसा इंसीडेंट भी था नैशनल लॉज स्कूल बैंगलोर क कि एक छात्रा के साथ गैंग रेफ हुआ था वह सिरफ 14 में उसमें लाइफ इंप्रिजेंट मेंट की सजा दी गई फास्ट ट्रैक्स जरूर हुए है कानून की इंप्लिमेंटेशन जरूर हो रही है जहां तक सजाए मौत का सवाल है सुप्रीम कोर्ट की क्लियर डारेक्शन हो जाया तब इसको फासी दीजाए या सिर्फ इतना ही सफिशंट है कि लाड़की के साथ बालतकार हुआ है बलतकार के के से इस तरीके के कि किसी को टेफ hoodies have been to supreme court केंज़ ना दी जाती है ब हतलिए-दी ना जिस्में की जब तक जिंद्गी है कायद में ही रहेंगे आपने अगर कोई ऐसा autocad नहीं है टो आप आपiley हमाज में रहें हैसा अलगलग जेल में ही रहेंगे जितनी आप की जिंदगी बची है चलते चलते यह बताई कि लॉइंट में कितना रहा है इसकी इंप्लेमेंटेशन फेबुरियरी 2013 में हुए थी आज हम 2014 में ही है साल हो गया है अमल में इसलिए आ है अब काफी जो इसमें अमेंट्मेंट्स होई थी वह एंफोर्स हो रही है जैसे कि मैं आपको बताता हूं एक जीरो एफायर को प्रोविजन आ गया पहले क्या होता था कि पुलिस एफायर नहीं लिखती थी कहती थी हमारी जूरेदिक्शन में यह मैटर नहीं है अब क्योंकि पुलिस वालों के अगेंस्ट दो साल की सजा का प्रावधान हो गया तो कोई भी पुलिस ऑफिसर कंप्लेंड लिखता है एफायर दर्ज करता है वोमन के अगेंस्ट जिस तरीक कोई रेप का केस हो 354 के उफेंस है इस त अदे कोगाओं कोट थी आशाराम जी के केस में भी जो बच्ची थि ति उसने क cling okay अफरेंस के राजिस्तान में रजिस्टर कर ली गई और उसे राजिस्टान में भेज दिया गया ऐसे बात है कि कोई व्यक्ति पर बार फोन करके किसी लड़की को परिशान कर रहा था उसके उसको गर से निकलना मुश्किल कर रखा था तो उस केस में भी 304D का चार्ज लगाया गया है तो ऐसा नहीं है कि अमल नहीं हो रहा एक साल हुआ है अमल होना शुरू हो गया है और दीरे दीरे इसमें सजा भी ज़रूरी है आज हमारा मोटी भी आई था कि महिलाओं को के सामने अवेर्नेस हो उन्हें पता चले कि इस तरी नहीं लेते तो हाईयर ओफिशल के पास जाए और जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं अगर कई पुलिस में सुनवाई नहीं भी है तो आप डारेक्ट कोर्ट में आगे क्रिमिनल कंप्लेंट भी फाइल कर सकते हैं लेगल सर्विस अथॉर्टी की सहायता ले सकती है उसमें आपको नेचर ऑफ जो जजज होगा कोशिश की जाएगी कि महिला जजज ही हो इतने सारे प्रोविजिएंस आ गए महिला पुलिस करमी ही आपकी शिकायत सुनेगी रिकॉर्ड करेगी ज़ो आपका ट्रायल करेंगी वह भी महिला होंगी अब सरकार ने तो इंप्लेमेंट करने की को अगर आप हमारे प्रोग्राम के लिए कोई भी राय देना चाहते हैं तो you are most welcome आप स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं नमबर पर कॉल कर सकते हैं अपनी राय हमें जरूर दें अगर आप चाहते हैं कि किसी खास विशे पर हम चर्चा करें तो वो भी हमें जरूर बताएं आज बस इतना ही नमस्कार कर दो किसान प्रावांदी बल्ले बल्ले उन हर तरह दियां फसला फाड़ते सब्सियां देलेई